नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। 19 November 2021 को आज चंद्र ग्रहण समाप्त होने के बाद चार राशियों की लगेगी लाटरी। दोस्तों, साल 2021 का यह दूसरा और अंतिम चंद्र ग्रहण आज लगा हुआ है, जो कि कार्तिक महीने के पूर्णिमा तिथि को लगा हुआ है। और आज यानी कि जो चंद्र ग्रहण लगा हुआ है, इस दौरान कई सारे दुर्लभ राजयोग और शुभ संयोग भी बन रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि जहां एक और सर्वार्थ सिद्ध योग बना हुआ है, तो वहीं दोस्तों इस दरमियान सूर्य, मंगल और बुध की तुला राशि में युति भी बनी हुई है। यह काफी भयंकर चंद्र ग्रहण रहेगा और दोस्तों यह काफी लंबा इस सदी का चंद्र ग्रहण होगा। जी हाँ दोस्तों, इस चंद्र ग्रहण के दरमियान कुछ विशेष राशियां ऐसी हैं जिनकी लाटरी लगने वाली है, क्योंकि दोस्तों ये काफी लंबा और भयंकर चंद्र ग्रहण रहने के साथ साथ काफी ज्यादा कुछ विशेष राशियों के लिए शुभकारी रहने वाला है। दोस्तों बताना चाहेंगे कि आज 19 November 2021 को ये जो साल का आखिरी चंद्र ग्रहण लगा हुआ है, ये सभी राशियों के लिए अलग-अलग प्रभाव डालने वाला है, परंतु इन सभी राशियों में से चार राशियां ऐसी हैं जिनकी लाटरी लगने वाली हैं, इनको करोड़ों का धन मिलने वाला है। ये चार राशियां धन से मालामाल होने वाली हैं, क्योंकि इनके लिए आज का यह चंद्र ग्रहण काफी शुभकारी और फलकारी रहने वाला है। दोस्तों इस चंद्र ग्रहण का प्रभाव हमारे देश के साथ कई देशों पर, जैसे कि तूफान आना और भूकंप आना, प्राकृतिक आपदाएं जैसी कुछ घटनाएं भी हो सकती हैं। लेकिन दोस्तों बताना चाहेंगे कि आज का ये जो चंद्र ग्रहण लगा हुआ है, इस चंद्र ग्रहण के समाप्त होने के बाद चार राशियों की लगेगी लाटरी। चंद्र ग्रहण समाप्त होने के बाद कुछ विशेष राशियों के लिए बड़ा ही शुभकारी और फलकारी रहने वाला है, क्योंकि आज हम आपको बताएंगे इस वीडियो में कि आपको वह कौन-कौन सी आखिर वो चार राशियां हैं जिनकी लाटरी लगने वाली है और जिनके लिए आज के यह चंद्र ग्रहण काफी अच्छा रहने वाला है और भारत के किस किस हिस्से में दिखाई देने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, और कहां कहां कौन कौन से देश में दिखाई देगा, साथ ही ग्रहण काल के बाद आपको कौन से शुभ कार्य करने चाहिए और खासकर जो चंद्र ग्रहण लगा हुआ है इसमें कौन सी सावधानियां विशेषकर बरतनी चाहिए, ग्रहण काल के बाद क्या करें ताकि विशेषकर अच्छा लाभ हो। दोस्तों बताना चाहेंगे कि अगर आप ऐसा करते हैं तो विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति होगी और विशेष शुभ लाभ भी आपको मिलेगा और समस्याओं से छुटकारा प्राप्त होगा। दोस्तों आज 19 November 2021 को साल का यह दूसरा और अंतिम चंद्र ग्रहण लगा हुआ है, जो कि आज कार्तिक महीने की पूर्णिमा तिथि को है। जो दोस्तों बता दें कि आज इस चंद्र ग्रहण के दरमियान विशेषकर कुछ राशियों के लिए बड़ा लाभकारी रहेगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए आगे हम विस्तार से बताते हैं। भारत के कुछ हिस्सों में दिखाई देगा, जैसे कि भारत के आसाम और अरुणाचल प्रदेश में आज का यह चंद्र ग्रहण जो लगा हुआ दिखाई देगा शाम के समय। और दोस्तों इसका जो सही टाइम होगा इस चंद्र ग्रहण का, यह सुबह ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट से शुरू हो चुका है और यह आज पांच बजकर शाम पांच बजकर चौंतीस मिनट तक यह रहेगा। लगभग छह घंटे की अवधि इस चंद्र ग्रहण की रहेगी। और दोस्तों चंद्र ग्रहण समाप्त होने के बाद कुछ विशेष राशियों के लिए बड़ा लाभकारी रहेगा। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि यह सदी का सबसे बड़ा और लंबा चंद्र ग्रहण रहने वाला है। लेकिन दोस्तों, हमारे भारत के साथ साथ यह उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, यूरोप के कुछ हिस्सों में, साथ ही पूर्वी एशिया के कुछ हिस्सों में, इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महाद्वीप और ऑस्ट्रेलिया कुछ विशेष देशों के ऊपर इसका प्रभाव देखने को पूर्ण रूपेण मिलेगा। लेकिन भारत में ये आंशिक और खंडग्रास चंद्रग्रहण के रूप में दिखाई देगा। खासकर गर्भवती महिलाएं विशेषकर सावधानी बरतेंगी, चाकू, सुई और धारदार वाली वस्तु बिल्कुल ना छुएं और किसी भी विशेष वस्तु का सेवन करते हैं तो तुलसी का पत्ता पहले से ही डाल के रख लें तो सेवन करें, वरना ना करें। ग्रहण काल के दरमियान मंत्रों का जाप करें, ओम नमः शिवाय, श्रीमद् भागवत महापुराण का जाप करें और महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें। विशेषकर सावधानी बरतें, कोई जमीन या लड़ाई झगड़े से दूरी रखें, जमीन वगैरह ना खुरेदें, खासकर गर्भवती महिलाएं, बड़े बूढ़े बच्चों को छोड़कर कोई भी भोजन आदि ना करें। दोस्तों, इस समय जब चंद्र ग्रहण समाप्त हो जाए तो विशेषकर आपको दान दक्षिणा करें, अन्न का दान करें, वस्त्र का दान करें और गुड़ तिल का दान करें। खासकर विशेषकर अपने पितरों को और विशेषकर अपने पूर्वजों के निमित्त जरूर दान करें ताकि विशेष लाभ हो। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि आइए अब जान लेते हैं कि आखिर ये चार राशियां कौन-कौन सी हैं जिनकी लॉटरी लगने वाली है इस चंद्र ग्रहण समाप्त होने के बाद। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों बताना चाहेंगे कि ये जो चार राशियां हैं, विशेषकर इनको आज के चंद्र ग्रहण बहुत लाभकारी रहेगा और चंद्र ग्रहण समाप्त होने के बाद आज के जो चंद्र ग्रहण समाप्त होगा उसके बाद आपकी विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। दोस्तों, सबसे पहली और खास जो राशि है जिनकी लॉटरी लगने वाली है दोस्तों, बताना चाहेंगे कि वो है मकर राशि। मकर राशि के जातकों, निश्चित तौर पे आज का चंद्र ग्रहण जो लगा हुआ है आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा। आपकी लॉटरी लगने वाली है, विशेषकर बड़ा शुभकारी और फलकारी रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आपके पंचम भाव पे लगेगा तो धन संबंधित, संतान से संबंधित प्रेम जीवन में जबरदस्त आपको लाभ होगा। प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी, मजबूती आएगी। और दोस्तों इतना ही नहीं, कई तरह के जो मनोकामनाएं हैं आपकी वो पूर्ति होगी। इन मनोकामनाओं की पूर्ति करने का सुनहरा अवसर मिलेगा। और दोस्तों जैसे कि बता दें कि इसमें प्रेम संबंधों में इजाफा होगा, कुछ महत्वपूर्ण आपके काम बनेंगे। साथ ही साथ बता दें कि वित्तीय मामलों में सुधार होगा, धन आवक की राह आसान हो जाएगी और साथ साथ दोस्तों रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। जमीन प्रॉपर्टी का सौदा करेंगे, कई प्रकार की समस्याएं खत्म होंगी, पिताजी का आशीर्वाद प्राप्त होगा और जरूरत की चीजों की खरीदारी करेंगे और बैंक से लोन वगैरह मंजूर होगा, धन के नए नए स्रोत सामने आ सकते हैं। दोस्तों आपकी लॉटरी लगने की संभावना शत प्रतिशत है और इसमें शेयर मार्केटिंग के क्षेत्र में जबरदस्त लाभ होगा। अगली जो राशि है जिनकी लॉटरी लगने वाली है दोस्तों, बताना चाहेंगे कि वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि के जातकों, आपकी भी लॉटरी लगने वाली है। आज का जो चंद्र ग्रहण लगा है इसके समाप्त होने के बाद आपको बहुत विशेष लाभकारी और शुभ परिणाम की प्राप्ति होगी। जी हाँ दोस्तों, विशेषकर दोस्तों कि आज वैसे भी कार्तिक पूर्णिमा का दिन भी है, इसलिए आप विशेष रूप से आज पूजा आराधना जरूर आप करें रात के समय और भगवती लक्ष्मी जी को प्रसन्न करें तो विशेष लाभ होगा। दोस्तों आज के चंद्रमा आज का जो चंद्र ग्रहण है, ये विशेषकर आपके भाग भाव पे पड़ रहा है। जी हाँ, कन्या राशि के आपको लाभ होगा, भाग में वृद्धि होगी, धन आवक के स्रोत नए मिलेंगे तो वहीं लॉटरी सट्टा में लाभ होगा और रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, नौकरी में इजाफा होगा, पदोन्नत के साथ साथ सैलरी में वृद्धि होगी। अगली यानी जो तीसरी जो राशि है जिसकी लॉटरी लगने वाली है दोस्तों, वो है यहाँ पर मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत भी बहुत तेजी से चमकेगी। अब आपकी किस्मत में जबरदस्त इजाफा देखने को मिलेगा। महत्वपूर्ण काम बनेंगे, जो रुके हुए काम थे वो काम बनते चले जाएंगे। कुछ ऐसे कार्य जो अधूरे थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करेंगे। सपनों को साकार करते नजर आएंगे। नई गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे। साथ ही आपके घर में बेहतरीन काम होंगे। जो अविवाहित जातक उनके नए रिश्ते आ सकते हैं। घर में खुशियों का वातावरण देखने को मिलेगा। कुछ महत्वपूर्ण काम ऐसे होंगे पूरे जो काफी दिनों से अधूरे थे। बड़े अधिकारियों का सपोर्ट मिलेगा। प्रोफेशनल लोगों का आना जाना बना रहेगा। घर में बड़े बुजुर्गों का मान सम्मान की प्राप्ति होगी। घर में संतान प्राप्ति के प्रबल योग बनेंगे। पति पत्नी के बीच संबंध अच्छे स्थापित होंगे तो वहीं प्रेम जीवन में भी मजबूती आएगी। पढ़ाई लिखाई पर बहुत अच्छे आगे रहेंगे तो वहीं स्वास्थ्य का लाभ ले पाएंगे। अब जो दोस्तों अगली यानी जो अंतिम और चौथी जो राशि आती है दोस्तों, बता दें कि वो है यहाँ पर दोस्तों, बता दें मीन राशि। मीन राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी, क्योंकि अब आपके ऊपर माता लक्ष्मी एवं किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं रहेगी। तो आज चूंकि कार्तिक पूर्णिमा के भी दिन है, इसलिए माता लक्ष्मी की भी कृपा रहेगी और ये जो चंद्र ग्रहण रहेगा विशेषकर आपके लिए बड़ा लाभकारी रहेगा। कई महत्वपूर्ण काम बनेंगे, अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे, विदेश की यात्राएं करेंगे, विदेश से कंपनियों से लाभ होगा। साथ ही आपको इसमें लॉटरी में महत्वपूर्ण लाभ होता नजर आएगा। पहले से जमीन प्रॉपर्टी में अगर पैसा लगा रखा है तो दुगना धन लाभ होगा। शेयर मार्केटिंग के क्षेत्र में लाभ होगा, इनकम आय में वृद्धि होगी। साथ ही जमीन प्रॉपर्टी खरीदारी करते नजर आएंगे। बैंक के क्षेत्र से लोन वगैरह मंजूर होगा। साथ ही महत्वपूर्ण काम बनेंगे, वित्तीय मामलों में सुधार होगा, समाज में मान सम्मान की प्राप्ति होगी, धन दौलत में वृद्धि करते नजर आएंगे और जो आपके कार्यक्षेत्र में चल रहे विवाद भी खत्म होंगे। साथ ही आप काफी ये जो चंद्र ग्रहण होगा आपके लिए काफी सुख साबित शुभ साबित होने वाला है। आने वाले समय में और भी ज्यादा आप लाभ कमा पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, धन दौलत ऐश्वर्य में वृद्धि करते नजर आएंगे। ये चार राशियों की लक्ष्य शक्ति है लॉटरी। इन चार राशियों के लिए मान सम्मान में वृद्धि होगी। दोस्तों बता दें कि इस समय बिना जॉब किए भी आप धन कमा पाएंगे। लोगों के बीच आपकी लोकप्रियता बढ़ेगी, सुख सुविधाओं में वृद्धि करेंगे। दोस्तों बता दें कि सूर्य मंगल बुध की युति भी बनी हुई है इस चंद्र ग्रहण के दौरान, तो इसका भी लाभ आपको मिलेगा। तो दोस्तों जरूर कमेंट में लिखेगा जय माता दी और जय शनिदेव। साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय शनिदेव।